एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। मैं अपने चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Babita Neeraj Vlog में। जो मेरे चैनल पर न्यू है वो सब्सक्राइब कर लें स्माइल के साथ और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट में बताना कि आज का ब्लॉग कैसा लगा। आज मैं फिर हाजिर हूँ एक नए ब्लॉग के साथ। तो गाइस, मैंने मतलब अभी काम वाम करके फ्री हुई थी और मैंने नहा भी लिया है, तो मैं सोच रही आप लोगों से थोड़ी सी बात कर लूँ और मतलब अपना ब्लॉग भी स्टार्ट कर दूँ। तो मैं ना बिस्तर पे बैठी हुई हूँ, तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे बाबू का खूब बड़ा टेडी बियर। तो ये बाबू की पिलो आप लोगों ने देखी है ये। तो मैं क्या बनाने जा रही हूँ और उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आज मैं आपको मीठा खिलाने वाली हूँ, क्योंकि सब्जी या फिर ऐसी चीज़ तो मैं रोज़ खिलाती हूँ, तो मैंने सोचा चलो आज मैं आपको मीठा बना के दिखाती हूँ। तो मीठे में मैं क्या बनाने जा रही हूँ तो आप लोग भी देखिए और क्या बनाती हूँ और कैसे बनाती हूँ। और उम्मीद करती हूँ आप सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, बहुत मज़ा आएगा देखने में और खाने में भी। तो आप लोग भी बना सकते हो और खा सकते हो, अपने परिवार वालों को भी खिला सकते हो जैसे मैं बनाऊँगी। तो मुझे ना मतलब बहुत ज़्यादा पसंद भी है और अच्छा भी लगता है। और मेरा भाई है ना छोटा वाला, उसको तो कुछ ज़्यादा ही पसंद है। तो मैंने सोचा चलिए और देर न करते हुए चलते हुए किचन में। क्या होता है ना, जब हम फ़ोन पकड़ते हैं ना हाथ में तो सोचते हैं कि क्या बोलेंगे और कैसे बोलेंगे। जब बात करने लग जाते हैं तो फिर पता नहीं चलता, एक डेढ़ मिनट को ले जाते हैं और ये नहीं पता लगता कि हमने कितनी बात कर ली और कितना वो हो गया, मतलब बात में से बात, बात में से बात निकलती रहती है। तो चलिए चलती हूँ देर न करते हुए किचन में, नहीं तो ना बात में से बात निकलती रहेंगी। और बने रहिएगा ब्लॉग में कंटिन्यू। तो चलिए गैस, मैं आ गई हूँ किचन में और ये मैंने ड्राई फ्रूट ले लिए हैं, तो मखाने हैं और काजू बादाम और ये खरबूजे के बीज और चिरौंजी हैं और थोड़ी सी किशमिश ले ली है मैंने। तो ये सब सब ले लिया है मैंने। और तो चलिए मैं क्या बनाने जा रही हूँ तो मैं बता ही देती हूँ आपको। मैं बनाने जा रही हूँ खीर। तो मैंने ना ये चावल को पहले ही भिगो दिया था, तो क्योंकि ना भिगोने से क्या होता है ना बहुत अच्छी बनती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। तो मैं ना दूध में ही बनाऊँगी, खाली पानी वानी नहीं डालूँगी बिल्कुल भी। तो ये देखिए, और ये ना मतलब मेरा ये जब भरा हुआ था तो इसमें ना मतलब काफ़ी दूध आता है, एक लीटर से भी ज़्यादा। तो हम दो ही लोग हैं, तो मैंने चावल भी एक ही मुट्ठी लिए, तो उसी में मैं खीर बनाऊंगी। और आप लोग भी ऐसे बनाओगे ना, आपकी खीर ना सब खाते खाते आपके फ़ैन हो जाएंगे। और मेरा एक छोटा वाला भाई है ना, उसको तो बहुत ही ज़्यादा पसंद है खीर और मुझे भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैं ना दूध को पहले अच्छे से बॉईल कर लूँगी। अभी इसमें चावल वगैरह कुछ नहीं डालना, पहले इसको दूध को अच्छे से बॉईल करूँगी जब तक इसमें बॉईल आने लगे, और उसके बाद मैं इसमें चावल वगैरह डालूँगी। तो ये देखिए दूध में बॉईल आने लगा है, आप लोग देख सकते हो।
तो ये देखिए, और इसमें मैं अब डालूँगी चावल, जो कि मैंने पहले से भिगो के रखे थे। और ये देखिए, यहाँ पर मुझे ये लग रहा है ये कुछ लगावट कुछ नहीं है, और ये ना मतलब दूध का वो नहीं होता तो ये स्टील का भिगोना है तो इस वजह से इस पर लग गया है और ये हट नहीं रहा था, बट मुझे लगा कि ये कुछ है, वैसे कुछ नहीं था तो ये अभी भी नहीं हटा है। तो जब मैंने इसको साफ़ किया खीर बनाने के बाद तब हो गया था। तो ये देखिए मेरी खीर अभी कुछ इस तरीके की हो गई है, आप लोग देख सकते हो। और मैं इसको बीच बीच में चेक भी कर रही हूँ। और इसके बाद मैंने इसमें चीनी भी डाल दी है। ये आप देख लेना चावल को अच्छे से हो गए कि नहीं हुए। तो मैं ना, मैं क्या करूँगी, जो मैसर नहीं होता तो मैं उसको थोड़ा सा हल्का हल्का उससे मैश कर दूँगी। तो ये देखिए, और चीनी डालने के बाद इसमें मैं ड्राई फ्रूट भी डाल दूँगी। और बहुत टाइम लगता है खीर बनने में, मैंने ना मतलब छोटा कर करके दिखाया नहीं तो ना वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, आप लोग खुद ही समझ सकते हो। तो आप लोग जितना खीर को और कढ़ी को मतलब और साग को जितना भी अच्छे से बनाओगे ना उतने अच्छा टेस्ट आता है। बहुत सारी चीज़ ऐसी हैं कि जिनमें मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और खाने में ही वो इतनी ज़्यादा ही अच्छी लगती है। तो ये देखिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट डाल दिए हैं और इसको मैं और बनने दूँगी अभी। आप लोग देख सकते हो मेरी खीर और कितनी अच्छी लग रही है और कितनी यम्मी यम्मी यम्मी, बहुत यम्मी यम्मी बनी हुई थी। क्योंकि मतलब ना जब मैंने खाई थी ना मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगी, मैं आपको बता नहीं सकती। और आपको भी, आप भी बनाऊँगा ना आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए ना, ये मेरे पास मैसर है, तो मैं क्या करूँगी उसको हल्का हल्का इसको चला दूँगी ना, तो इससे क्या होगा कि जो चावल है ना थोड़े हमारे खड़े नहीं रहेंगे और अच्छे से मैश हो जाते हैं और खाने का भी टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है गाइस, मैं आपको बता नहीं सकती। तो ये देखिए मैं यहाँ पे मतलब इसको मैश कर रही हूँ मैसर से, जैसे आलू नहीं तोड़ते इससे, ये वही है मेरे पास। और अगर आपके पास ये नहीं तो आप जो गिलास नहीं होता बड़ा सा गिलास लें और उससे कर दें, या फिर चमचे से भी हो जाता है। तो मेरा, मैंने ना छोटा वाला चमचा ले लिया था, बट मेरे पास बड़ा होता तो मैं उसे भी ले, तो मैं, मेरे को ना मतलब गाढ़ी वाली खीर बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो मैं ना थोड़ा सा हल्का सा पतला रखूँगी, आप लोग खुद ही देख सकते हो। थोड़ा सा मैंने इसको पतला रखा हुआ है और अभी मैं इसको और भी पकने दूँगी जब तक इसमें अच्छी सी मलाई ना आ जाए। जैसे दूध में नहीं आती मलाई, उस तरीके से आ जाती है और तभी खीर का अच्छा भी टेस्ट आता है मुझे तो। तो ये देखिए मैं इसको खूब अच्छे से बना रही हूँ, खूब मेहनत कर कर के, खूब मेहनत कर रहे हैं हम यूट्यूब पर, लाइक भी कर दिया करो गाइस।
तो ये देखिए और खीर मीर बन चुकी है और मैं आपको दिखाती हूँ बाउल में निकाल के। तो मैंने थोड़ी सी निकाल ली है, आपको मैं दिखा भी रही हूँ। और बताना कैसी लगी मेरी ये खीर। और अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और शेयर कर देना। तो जो मेरे चैनल पर न्यू है तो वो सब्सक्राइब भी कर लें, घंटी बजा देना और लाइक भी कर देना। तो चलिए मैंने मतलब कुछ देर कुछ बोल रही हूँ और मैं आपको खीर दिखाती हूँ। तो चलिए गाइस, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में अच्छे से ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए bye bye, bye bye guys.